नमस्ते मैं हूँ देव दृष्टियों प्रड़क्शन से और आपका मुजिक इंस्ट्रक्टर यहां बात करने वाले हैं आज रिवर्स पॉलारिटी के बारे में पॉलारिटी और फेसिंग इन दो शब्दों को बहुत लोग कन्फ्यूस कर देते हैं तो आपको पता होना चाहिए बहुत ही इसी बहुत ही सिंपल टर्म में मैं आपको समझाओंगा एक्जैक्ली वह चीज क्या है पहले मैं आपको यह समझा दूँ मान लिजी आपके घर में कोई भी इस तरह का म्यूजिक सिस्टम है LG, Sony जो बड़े बेसिक हम स्पीकर सुनते हैं उनके पिछे दो तरह की वायर्स होती है एक ब्लैक, एक रेड अगर आपने देखी हो कई बार हम क्या करते हैं उन्हें उल्टा जोड देते हैं और स्पीकर नहीं चल रहे होते हैं हम बड़े देखते हैं कि बिजली भी लगी है, लाइट भी आ रही है बट आवास क्यों नहीं आ रही है और हमें लगता है कि स्पीकर खराब है टेकनिकली इसलिए वो बना हुआ है कि काले वाला काले में जाएगा, लाल वाले लाल में जाएगा क्योंकि वो polarity सही होनी चाहिए, अगर उल्टी हो गई तो एक दूसरे को वो cut कर देते हैं इसलिए output नहीं आ रही होती, मैं आपको एक चीज समझाता हूँ मैं यहां से कोई भी एक लेता हूँ, कोई low frequency मिल जाए तो आसान होगा low frequency में क्या होता है कि उसकी waves बड़ी clearly दिखती है, देखिए यह दिख रही है न मैं इसको थोड़ा और कर लेता हूँ, मैं जाता हूँ यहां पर option और यहां से मैं जाता हूँ settings और 96 को मैंने कर दिया, 768 कर लेते हैं, अच्छी तहां हो दिखेगा यह जो मैंने भी setting किया, इससे अब जादा zoom कर सकते हैं, कोई और special इसका काम नहीं है जी, तो मैंने देखिए काफी बड़ीया zoom इसे कर दिया है, आपके सामने एक-एक आपको दिख रही है यह इसकी basic sine wave है, जो आप देख रहे हैं, कि हलक असा high आया, इस high frequency नो टक किया, उसके बाद low frequency जो base देती ही आ रही है और आगे-आगे देखिए, खुलती ही आ रही है, बूम, कि यह आवास देखी, ठीक, मैंने इसे सुना, आए सुनते हैं ठीक है, बहुत बढ़िया, अब मैं क्या करता हूँ, same यही kick, एक और लेता हूँ, same मैंने एक और kick लगा दी मैं बिल्कुल जूम करके देखता हूँ, यह जो इसका positive और negative है, जो crest और trough है, जो आपको दिख रहे है इसका reversal जो है, उसे हम polarity कहेंगे, इसके positive और negative का देखे, जहाँ यह उपर है, वहीं यह उपर है, जहाँ यह नीचे है, वहीं यह नीचे है, ठीक है एक टी उपर एक रख दी, क्या होगा, volume थोड़ा आप हो जाएगा, कान बचाके मैं on करने लगा हूँ ठीक है, बहुत बढ़िया, मैंने क्या किया, इन दोनों samples में से, यहाँ क्लिक किया, एक sample को मैंने कर दिया, make unique यह देखिए, kick to होगी, double click किया, यह आपके सामने option आगी और यहाँ पर एक option है, reverse polarity इस पर मैंने कर दिया click, और आप देख रहे हैं, जैसे मैं से click कर रहा हूँ, नीचे उसकी wave file में कुछ फर्क पढ़ रहा है आपने इस चीज़ पर शायद कभी ध्यान ने दिया होगा, आपने इस पर select किया, अब क्या हुआ है, जहाँ उसका positive था, वहाँ वो negative है, जहाँ इसका positive है, वहाँ उसका negative, आप देख रहे हैं, दोनों उल्टी हो गई है पहले कैसे थी, मैं फिर दिखाता हूँ, मैंने off किया, वो भी उपर, वो भी उपर, वो भी नीचे, वो भी उचे, सेम crest, सेम positive, सेम negative reverse polarity मैंने की, जहाँ वो उपर है, यह नीचे है, जहाँ वो नीचे है, वहाँ उपर है, उससे क्या हो गया है यह मैंने exactly वोई चीज़ कर दिया है, काली और लाल वायर वाला काम, output ही नहीं आएगी, cancel हो गया, देखिए, play करूँगा मैं, कोई आवाज नहीं, कोई signal भी नहीं कोई मैंने setting भी नहीं छेड़ी है, सब कुछ on है यह क्यों है, क्योंकि exactly एक के उपर एक same sample रखा गया है, reverse polarity कर दी गही है, अगर मैं इसे पकड़के, बहुत खल्का सा भी इतना छेड़ दू थोड़ा सा भी मैंने छेड़ा है, अब यह same sample नहीं रहे, यह कोई और sine wave है, यह कोई और sine wave है, अब यह अवाज करेगा देख रहे हैं, लेकिन exactly same sample, उपर निचे मैं रख दिये, polarity मैंने reverse कर दी, तो एक दुसले को cancellation mode में चले गए अब मैं आपको एक और बड़िया तरीका दिखाता हूँ, यहां मेरे पास बड़ा है मॉला वे, जिन्हों नहीं सुना, यूट्यूब के उपर आप जाके search कर सकते हैं, मॉला वे, जार देव, Eros के चैनल पर आपको एक गाना सुन जाएगा, with video, जिन्हों नहीं नहीं देख मैं इसे zoom करके देखता हूँ, कि exact है, जी हां, बिल्कुल same wave है, बिल्कुल exact same wave आ रही है, एक percent भी कोई फर्क नहीं है, बिल्कुल ये भी zero से zero लगा दिया, ये भी zero से zero, मैंने set कर दिया, लेकिन एक में vocal है, और एक minus track है, मैं देखता हूँ vocal कहा है, मैं इसे बंद करता ठीक है, और इधर क्या है, इसमें बस vocals नहीं है, तो मान लिजिए आपके पास एक ऐसा track है, जिसे बहुत लोग मुझसे ये पूछते भी हैं, live class की sessions में, कि किस तरह से मैं किसी एक गाने के vocal extract कर लूँ, आप बिल्कुल perfect तरीके से, बिल्कुल high quality vocals तभी extract कर सकते हैं, अगर exact, original, instrumental आपके पास होगा, ये याद रखेगा, जैसे ये है, ये original track, और ये उसका instrumental, minus track, तो मैं क्या करने वाला हूँ, exact मैंने उसको बिल्कुल 00, एक दूसरे के उपर रख दिया, ठीक है, किसी भी एक पर select किया, reverse polarity, उल्टी हो गई polarity, मैं इसको zoom करके, ये देखिए, जहा ये उपर है, वो नीचे चला गया, उल्टा हो गया है, यानि, जो same wave थी, वो तो cancel हो गई, लेकिन इसके अंदर कुछ extra था, वो क्या था, vocals, वो रह जाएंगी, आए सुनते हैं, यहाँ music है, ठीक है, जब vocal हैंगे तो देखते हैं कि vocals सुनते हैं कि नहीं सुनते, बाकी तो द देखो, फिर से music आगया, reverse polarity, बहुत easy, अब मैं क्या करने वाला हूँ, इसे बिल्कुल मैंने किया zoom, full zoom, और बड़ा हलका सा अगे कर दिया, बिल्कुल हलका सा, अब देखरे हैं, बिल्कुल starting में अब आवाज आएगी दोनों की, है के नहीं, phasing क्या चीज है, ये भी नीचे, ये भी नीचे, ये भी उपर, ये भी उपर, जो इसकी, सॉरी, ये जो wave file बनती है, अरे मैं बहुत zoom कर गया, चली यहां लेके चलते हैं, मान लिजी इन दोनों के center में एक line हो, तो मैं इसे करके अगर थोड़ असा 90 degree phasing कर देता हूँ, ये मेरा phase है, phase, अब ये भी आपको होगे कि ये उपर है, ये नीचे है, ये नीचे है, ये उपर है, नहीं, ये तुमने आगे पीछे करके phase match की है, तो ये polarity नहीं है, ये phase है, phasing के उपर हम कभी अलग से discuss करेंगे, तो बड़ा simple था, बहुत ही basic था, ये है, अगर आपको समझ आगे, बहुत अची बात है, नहीं समझ आया, वीडियो पीछे करके देखते रहेगे, आपको definitely ये चीज समझ आएगी और बहुत important topic था, ये reverse polarity, आपको as an audio engineer पता होना चाहिए कि ये चीज क्या है, ये मेरा instagram है, instagram.com slash devnextlevel, म मेरी high quality audios, wave file वगेरा, मैं यहीं पर upload करता हूँ, youtube audio को थोड़ा बहुत compress कर भी देता है, लेकिन यहाँ इसका जो audio engine perfect है, soundcloud का, अब youtube पे search कीजिए, मौलावे, जार, देव, आपके सामने song आ जाएगा, eros के उपर, इसको like कीजिए, share कीजिए, sport कीजिए, song को, और इसी song का म आपको इसमें बताया है, reverse polarity के अंदर, तो ज़रूर जाएए, और eros के channel के उपर, मेरा यह गाना, मौलावे, search कीजिए, और सुनिए, और बताये किस तरह से आपको लगा, तो मिलते हैं अगले lecture में, तब तक के लिए, day from districton productions, signing out, नमस्ते.